हेलो प्यारे दोस्तों, इजी Tricks में आपका स्वागत है। इस वीडियो में न्यू ट्रिक के साथ हम हाजिर हैं और इस वीडियो में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं वो भी ट्रिक से देखेंगे। और दूसरा मुगल साम्राज्य के शासक क्रमानुसार, तीसरा अकबर शासनकाल के नवरत्न और उनके कार्य, नवरत्न में कौन क्या करते थे, किसके लिए स्पेशलिस्ट थे, वो चीज़ देखेंगे क्योंकि वो एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ट्रिक। तो खेल और खिलाड़ियों में कितने कितने खिलाड़ी होते हैं। तो फ्रेंड ये ट्रिक याद करने से क्या बेनिफिट होगा, क्योंकि अगर आप इस सीरीज़ में इसको याद रखते हैं ट्रिक को, तो बस कुछ नहीं करना है, पहला के लिए चार, फिर पाँच, छः, सात, आठ, नौ और लास्ट में ग्यारह। तो ये आप माइंड में बिठा सकते हैं। जैसे वो वास वाली ने जिम खोली, तो ये ट्रिक है, इसको कैसे सोचेंगे, वो पास वाली ने जिम खोली, वास के जगह पे सिर्फ माइंड में रखेंगे पास, और राइमिंग को क्लियर करेंगे, वो पास वाली ने जिम खोली। तो इधर से देखेंगे पो से, पो से पोलो, तो स्टार्ट करेंगे फोर से, four five six seven eight nine continue चलता जाएगा फ्रेंड्स। तो पो से पोलो फोर, वास बास्केटबॉल पाँच, वाली से यूज करूँगा वॉलीबॉल छः, ने से यूज करूँगा नेटबॉल सात, जिम से जिम्नास्टिक आठ, खोली से खो खो नौ। तो जिम्नास्टिक फ्रेंड आ चुका है एग्जाम में। फ़ुटबॉल, हॉकी एंड क्रिकेट, ये तीनों में ग्यारह ग्यारह होते हैं, तो ये याद रख लें कि ये तीनों में कितना होते हैं, ग्यारह ग्यारह। तो बस polo, basketball, volleyball, netball, gymnastic, खोलो से खो खो, फ़ुटबॉल, हॉकी और क्रिकेट, ये तीनों में दोस्तों ग्यारह ग्यारह होता है। तो उससे आप ये याद कर सकते हैं कंप्लीट। अगला देखते हैं दोस्तों, मुगल साम्राज्य में शासक क्रमानुसार पहले कौन आया फिर कौन आया। तो बस ट्रिक यह रहेगा, ये ट्रिक आप देखिए, बाहों में आजा शाही आम, बाहों में आजा शाही आम। तो बा से बाबर, हो से हुमायूं, आ से अकबर, जा से जहांगीर, शाही से शाहजहां, आ से औरंगजेब। और इसके बीच में फ्रेंड्स शेरशाह सूरी जी भी आए हैं, तो सिर्फ ये मुगल की बात कर रहा है, इसलिए ये मुगल का क्रमानुसार ऑर्डर में है। अगला फ्रेंड्स अकबर के काल के नवरत्न। तो फ्रेंड्स ये इंपॉर्टेंट है, नवरत्न से क्वेश्चन पूछा जाता है, कभी-कभी ये भी पूछा जाता है कि which of the following is नोट, ये नवरत्न निम्नलिखित में से कौन सा नवरत्न नहीं थे अकबर के? तो अब आपका, आपको तो सारा नाम पता होना चाहिए। तो पहले नाम देखते हैं कि उनका नाम क्या क्या था। पहले ट्रिक देखिए दोस्तों, इसका ट्रिक क्या रहेगा, बात बात पे एम डी एच, बात बात पे M D H, M D H मसाला का बात कर रहा है फ्रेंड्स। तो बात बात पे हम लोग हर चीज़ में एम डी एच यूज करते हैं ना, तो वही यूज करेंगे, बात बात पे एम डी एच। तो पे साइलेंट रहेगा यहाँ पे दोस्तों। बस अब यूज कीजिए बी ए टी बैट, तो बीरबल, अबुल फजल, टी से तानसेन, फिर से बी स्टार्ट होगा फ्रेंड्स, भगवदास, भगवान दास, अ से अबुल, रहीम, ख़ानख़ाना, और टी से टोडरमल, एम से मानसिंह, डी से, डी से यूज करूंगा फ्रेंड्स, मुल्ला दो प्याजा था ना, उनके लिए डी यूज करूंगा। ह से हकीम हुमाम, तो इससे कंप्लीट आप याद कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स अगला स्लाइड में हम लोग देखते हैं कि सारे का काम क्या था, क्योंकि वो एग्जाम में भी बार बार पूछा जाता है। तो इसमें हम लोग देखने की कोशिश करेंगे दोस्तों कि कौन क्या क्या किए थे। तो देखते हैं, पहला, अकबर कोर्ट्स हैड नवरत्न्स, जो अकबर नवरत्न नाम दिया था, जिसका मतलब होता है nine jewels, meaning a group of nine extraordinary people, a group of extraordinary people, nine extraordinary people. They included Abul Fazl. तो फ्रेंड्स अबुल फजल जी थे, वो क्या करते थे, अकबर के chief adviser and author of Akbarnama. तो फ्रेंड्स इससे दो तीन बार क्वेश्चन आ चुका है, अकबरनामा के लेखक कौन है, तो अबुल फजल जी हैं। और अकबर का चीफ एडवाइज़र कौन है, तो अबुल फजल ही हैं। और फैजी अकबर पोएट थे। और मेन <clears throat> मैन तानसेन या Hindu singer who converted to Islam. तो अगर एग्जाम में पूछता है a Hindu singer who converted to Islam, तो तानसेन हो जाएगा। और फ्रेंड्स ये तानसेन के बारे में आपको पता होना फ्रेंड्स, ये हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से भी फेमस थे, जो मध्य प्रदेश से थे। तो अगला देखते हैं बीरबल, a noble known as for his witness, Raja Todar, Todar Mahal, Akbar finance minister. Friends ये जो आता है ना, ये बार बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। राजा टोडरमल क्या थे, अकबर फाइनेंस मिनिस्टर थे। Raja Man Singh trusted general of Akbar. Abdul Rahim Khan Khan, a noble and renowned poet. तो ये पोएट थे, कहाँ पे, ये नवरत्न में शामिल थे अकबर के। और फ़कीर अजाजुद्दीन और मुल्ला दो प्याजा, इनके बारे में कुछ डिटेल नहीं है। तो बस ये सारा जितना भी मैंने बताया, ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया दोस्तों, तो आप उसको देख लें। इसी से आपका एक दो क्वेश्चन फिक्स हो गया है, तो इसको बड़ा अच्छा से आप देख लें कौन क्या थे और इनका नाम याद करने का तरीका मैं बता ही दिया। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ वापस से हम लोग आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय। और फ्रेंड्स हाँ, हमारे चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।